यह आवाज है एक शहीद फौजी की मेरे जवान दोस्तों मेरे शहीद होने के बाद जब तुम मुझे मेरे गाउं लेकर जाओगे तो यह बताओ क्या मेरी मां का सामना कर पाओगे मेरा दिल यह बता रहा है वो खड़ी होगी घर के चौकट पे उसे पता होगा उसका बेटा आ रहा है घर की दैलीज में पहुँचते ही मुझे कंदे से उतार देना और मेरी मां के निकट जाके पोछना उनके आसों और सीने से लिपट जाना कहना जाते जाते उसके बेटे ने कई दिलों में इंकिलाब की भावनाओं का बीच बोया खुश हो जा मां आज तेरा बेटा पहली बार वक्त पे सोया मां को रोता सुन पिता जी भी बहार आएंगे देख कर अपने बेटे को ऐसा वो भी बिखर जाएंगे तब जाकर कहना उनसे कि मैंने ये इसलिए किया ताकि हमेशा उल्चा मेरे देश का मान जीन लिया उनके बुढ़ावे का साहरा ताकि देश मेरा जवान रहे मेरे छोटे भाई से कहना कि मा को संभाल ले वो पर ये बात धी जहन में डाल ले वो कि एक माँ यहां आसु बाहर रही है तो दूसरी माँ उसे सरहत पे बुला रही है उसे एक माँ के दूद का कर्ज भी चुकाना है और दूसरे माँ के लिए फर्ज भी नुकाना है मेरी बीवी सहमी सी बैठी होगी उसे कहना कि करवा चौध हर साल रखे और तब तक रखे जब तक आसमान में चंदा है तो क्या हुआ उसका पती जिन्दा नहीं देश तो जिन्दा है बोसके तो मेरे बड़ो सी मेरे मोहले वालो को भी बुला लेना वो देख ले मुझे फिर मुझे जला देना लेकिन मुझे जलता देख कोई आसू मत पाना क्योंकि चल कर इस देश की मिट्टी में मिल जाओंगा मैं शहीद हूँ देश प्रेम का फूल बन कर तुबारा खिल जाओंगा मैं रास्ते पर थी नजर दिल में थी बेचैनी आखों में थे आसू और तबी हो गई अनोनी युप्ते तिरंगे में जब उनको देखा विखर मैं गई जैसे मेरे दुनिया पूरी की पूरी हिल गई मैंने अपना पती खोया और बतन ने अपना बेटा तबी हाथ में उन्होंने लिखा हुआ खत मिला और मेरे आसू ने एक नया मोड लिया खत में लिखा था अगर ये खत तुम पड़ रही हो इसका मतलब है मैं अब नहीं रहा पर तुम ये मत समझना कि तुम अकेली हो मैं हमेशा तुमारी साथ रहूँगा देश की डाल मैं बना और हमारे परिवार की तुम मेरी मुश्किले तुमने अपनी मान, और तुमारी खुशिया मुझे दे दे खुशी हो या गौश, हर वक्त तुमने मेरा साथ दिया बस एक बार फिर मेरे सपने को हाकिकत में बदल दिना हमारे बेटे को मेरा सपना पूरा करने के काबिर बनाना वादा करना मुझसे हमारे बेटे को तुम देश की ठाल बनाओगी उसे मेरी तरह एक फौजी बनाओगी जैहेट हाँ, करती हूँ मैं आपसे वादा, कितनी भी आए रुकावटे, कितनी भी आए मुश्किले मैं ये सपना पूरा करूँगे, मेरा बेटा फौजी है, ये बड़े फक्र से में खाऊंगी आया जब संदेश पिता के शहीद होने का, हम पर तूट पड़ा था पहार दुखों का मा ने ठान लिया, बस अब इस दुख से बाहर निकलना ही है, उसके दिल में थी आग हमें काबल बनाने की, और मन में थी जिद पिता जी का सबना पूरा करने की वो दूप में कर रही थी काब, हम पर चाओ रहने के लिए, हम को किया खुद से दुख, हमें बहतर जिंदगी देने के लिए वो सहती रही सारे दुख और दड़ अकेली, ताकि हम कर सके अपना मुकाम हासे लिए खुद रहकर तकलीफ में, वो देखती रही हमारी मन्जिल, और जब उस मन्जिल को अपना मुकाम मिल गया, तब मानो मा का सपना ही फुरा हो गया, देख कर मुझे फौजी बने हुए, जब फक्र से उसने मुझे गले लगाया, तब पिता जी का सपना जो देखा था माने, वो उसने हमारी रूप में पूरा कर दिखाया, ना की थी परवाह उसने खुद की, ना उसे चाहती खुद के लिए कुछ करने की, बस उसने ठान ली थी राह, उस अधूरे सपने को पूरा करने की, झाल हो झाल है, झाल हो झाल है, झाल है जदके लिए का सम्त्त था जबें पर शुद की खुद की, जा ऐसे हो झाल हो झाल है, जाल है, पुद बसुद की?